ये हमारे पास है अलग अलग तरह के capsiter. आज इसके बारे में हम जानने वाले हैं कि ये capsiter कौन से capsiter किस काम में आते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारे पास छः दो आठ capsiter है। आठ capsiter, इसकी कितने छोटे बड़े से मतलब नहीं होता है ये। देखिए एक एक capsiter ये छोटा है और बाकी तीन बड़े बड़े हैं, चार छोटे छोटे capsiter हैं। ये दो बहुत छोटे हैं, ये दो थोड़े बड़े हैं। बड़े छोटे से मतलब नहीं होता, इसमें पावर देखना होता है कितने कितने का पावर है। तो ये ना, ये बड़े बड़े capsiter जो हैं ये कंप्रेसर को रन करवाने के लिए मदद करते हैं, क्योंकि ये हाई कैपेसिटी का है। अगर यही छोटा capsiter हाई कैपेसिटी का होता तो इसको भी, इससे भी कंप्रेसर को रन करवा पाते। लेकिन अब देखिए इसमें ना ये चालीस यूएफ का है, आप देख सकते हैं चालीस यूएफ के, जो कि डेढ़ टन एयर कंडीशनर के लिए ये यूज किया जाता है। ये हमारा है पैंतालीस यूएफ का, जो कि डेढ़ टन और दो टन दोनों कंप्रेसर को इससे रन करवा सकते हैं पैंतालीस यूएफ capsiter से। ये छोटा हमारा है सिक्स यूएफ का capsiter है, ये सिक्स यूएफ का। इससे हम फ़ैन मोटर को रन करवाते हैं, जो बड़ा फ़ैन मोटर होता है। एक छोटा फ़ैन मोटर होता है, एक बड़ा फ़ैन मोटर होता है। तो बड़ा फ़ैन मोटर को रन करवाने के लिए हाई कैपेसिटी चाहिए होती है। ये हमारा तीन यूएफ का है, इस पर मिट चुका है, लेकिन तीन यूएफ का है, ये भी फ़ैन मोटर रन करवाने के लिए है। ये हमारा है, ये ढाई यूएफ का है capsiter, जो कि छोटा मोटर होता है आउटडोर का, उसको रन करवाने के लिए ये capsiter यूज किया जाता है। ये भी चालीस यूएफ का है, जो कि डेढ़ टन कंप्रेसर को रन करवाने के लिए मदद होता है। अब देखिए इसमें दो पॉइंट है, इसमें तीन पॉइंट है, इसको भी समझ लीजिए। और फैन फैन capsiter में दो दो पॉइंट होते हैं। तो ये जो तीन पॉइंट है ना, यहाँ से भी थोड़ा सा समझ लीजिए, जिसमें चार पॉइंट है ना, जहाँ सी लिखा होता है। अब देखिए तीन पॉइंट चार पॉइंट से मतलब नहीं है, इसमें देखिए दो पॉइंट है, ये फ़ैन के लिए होता है। ये यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट दिया जाता है, तीन पॉइंट होता है, एच ई आर एम यहाँ पे लिखा होता है, आप देख सकते हैं एच ई आर एम यहाँ पे लिखा हुआ है, और यहाँ पे फ़ैन लिखा हुआ है, ये दो पॉइंट के सामने फ़ैन लिखा हुआ है, और यहाँ पर सी लिखा हुआ है। सी जो लिखा होता है यहाँ पर मेन सप्लाई देते हैं और यहीं से उठा करके रनिंग में देते हैं। मैं प्रैक्टिकल में बताने वाला हूँ, यहाँ पर थोड़ा समझ लीजिए। तो यहाँ से उठाकर रनिंग के रनिंग कंप्रेसर के रनिंग में देते हैं, और ये तीन पॉइंट है ना, एच ई आर एम लिखा होता है, यहाँ से उठा करके स्टार्टिंग में देते हैं, और यहाँ से निकाल करके हमें फ़ैन फ़ैन का जो स्टार्टिंग होता है वो यहाँ से हम देते हैं।
तो इस तरह से इसकी वायरिंग की जाती है। ये capsiter बड़े छोटे से मतलब नहीं होता है। देखिए ये capsiter कितना छोटा है, लेकिन डेढ़ टन कंप्रेसर को रन करवाने के लिए मदद करता है। देखिए इससे कितना छोटा है, छोटे बड़े से मतलब नहीं होता है, पावर से मतलब होता है। डेढ़ टन एसी के लिए ये capsiter यूज किया जाता है। अब इसे चेक करने के लिए सारे capsiter जो रनिंग capsiter है इसको चेक करने के लिए इन दो पॉइंट पर, चाहे आप सीरीज का सीरीज से या फिर पैरेलल से, पैरेलल से देंगे थोड़ा डेंजरस होता है, अगर सीरीज से देते हैं तो सही होता है चेक करने के लिए। इन दो पॉइंट पर ऐसे शॉर्ट करेंगे, उसके बाद हटा लेंगे, फिर स्क्रू ड्राइवर से ऐसे शॉर्ट करेंगे, स्पार्किंग होगा। ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ कैसे चेक किया जाता है प्रैक्टिकल, जाइए उस वीडियो को देखिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से क्लिक करके देखिए और सीखिए। और इसको जिसमें तीन पॉइंट है इसको चेक करने के लिए सीरीज कनेक्शन से एक बार इन दो पॉइंट पर शॉर्ट करेंगे, एक बार इन दो पॉइंट पर शॉर्ट करेंगे, उसके बाद स्क्रू ड्राइवर से दोनों पर शॉर्ट करेंगे, इस तरह से स्पार्किंग होगा। अगर तेज़ से स्पार्किंग हो रहा है चट करके तो फिर समझ लीजिए कि capsiter सही है। अगर स्पार्किंग नहीं होता या फिर बहुत कम होता है तो समझ लीजिए कि capsiter वीक है। इस तरह से capsiter capsiter होता है। अब देखिए यहाँ पर अगर पचास यू एफ का capsiter मेरे पास नहीं है, दो जो कि दो टन ए कंप्रेसर को रन करवाने के लिए, वो capsiter मैं एक ही लाया था और मैं लगा दिया एक सिस्टम में। तो ये हमारे जितने पास हैं सब डेढ़ टन के, और ये पैंतालीस यू एफ का है, इसको हम दो टन में लगा सकते हैं, लेकिन दो टन में पचास यू एफ का लगता है, पैंतालीस भी चल जाता है, ऐसी बात नहीं है। तो ये चालीस यू एफ सब डेढ़ टन के capsiter हैं। ये होते हैं capsiter. ये कंप्रेसर का capsiter है, कंप्रेसर को रन करवाने के लिए। ये छोटा capsiter है आउटडोर फैन मोटर को रन करवाने के लिए। ये दो छोटे capsiter हैं, ये भी आउटडोर फैन मोटर को रन करवाने के लिए हैं। अलग-अलग तरह के capsiter होते हैं। तो ये जो छोटे-छोटे capsiter हैं इनकी कैपेसिटी थोड़ी ज़्यादा है। ये छः यू एफ का है बड़े फैन मोटर को रन करवाने के लिए, ये तीन यू एफ का है उससे छोटा फैन मोटर रन करवाने के लिए, ये ढाई यू एफ का है उससे भी छोटा फैन मोटर रन करवाने के लिए। तो जिस तरह का फैन मोटर होता है उसी तरह का capsiter उसमें लगता है। जब भी आप capsiter चेंज करें ना तो उससे पहले आप देख लें उसमें कितने यू एफ का capsiter पहले से लगा हुआ है, उसी हिसाब से दूसरा capsiter आप चेंज कर सकते हैं देख करके। तो इस तरह से ये होता है capsiter की जानकारी। मुझे लगता है कि आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और भी क्या जानना चाहते हैं इसके बारे में आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख भेजें, क्योंकि उस, उसके ऊपर मैं वीडियो बना सकूं। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और लास्ट में बताना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले।